अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी और धूप की वजह से, हाई टेम्परेचर की वजह से बहुत सारे प्लांट हमारे मर गए हैं। तो वीडियो बनाने का मन भी नहीं कर रहा है, क्योंकि हमारे प्लांट्स बहुत बुरी और बहुत ख़राब कंडीशन में हैं। तो ये कोचिया का प्लांट है जो हरा भरा दिख रहा है और बहुत ही अच्छा हेल्दी है। बाकी बहुत सारे प्लांट हमारे बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं, बहुत जल से गए हैं, एकदम मरने की हालत में आ गए हैं और बहुत सारे तो मर ही गए हैं। तो बहुत अफसोस हो रहा है और हमारे बच्चे मेहनत भी कर रहे हैं, पानी भी डाल रहे हैं और जबकि जब सूरज डूब जाता है और थोड़ा ठंडा होने लगता है तब हम पानी डालने को कहते हैं। बच्चे तभी पानी डालते हैं जब शाम होने लगती है, वही सात बजे के टाइम पानी डालते हैं। फिर भी हमारे प्लांट बहुत बुरी कंडीशन में हैं। तो इतना अफसोस हो रहा है देख के बहुत सारे प्लांटर भी हमारे खाली हो गए हैं और कुछ लगाने का मन भी नहीं कर रहा है क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा ख़राब, बहुत तेज़ धूप हो रही है तो प्लांट भी मर जाएंगे जो भी हम कटिंग वगैरह लगाएंगे। अभी अच्छा मौसम नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा झुलस रहे हैं। देखिए कितने हरे भरे थे हमारे प्लांट और आप लोग देख ही सकते हैं हमारी वीडियोस पे जाके। अभी विंटर में और फरवरी, मार्च, अप्रैल तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही थी, पूरा garden फूलों से भरा हुआ था, बहुत अच्छा लग रहा था माशाल्लाह हमारा garden. लेकिन इतनी ज़्यादा गर्मी और बहुत ज़्यादा तेज़ धूप की वजह से, बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर की वजह से सब्जियों वाले प्लांट भी जो बेलों वाली थी, ककड़ी वगैरह, वो भी मर गए थे। और ये मिर्च का प्लांट है तो इस पर जो मिर्च लगी थी वो भी तोड़ रहे हैं क्योंकि ये भी बहुत सारे सूख से जा रहे हैं धूप से। और पानी देने से भी कुछ फ़ायदा नहीं मिल रहा है क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी, तेज़ धूप से जब हम लोग बाहर निकलते हैं तो हाथ पैर जलने जैसे लगते हैं कि जल रहा है। तो ये प्लांट तो सारा दिन खड़े रहते हैं धूप में। तो ये ज़मीन में क्यारी में जो लगे हैं हमारे अनार हैं और ये करी पत्ता वाला है वो तो माशाल्लाह कुछ हेल्दी है। और बाकी जो टेरेस पे, छत पे हमारे रखे हुए हैं सारे प्लांट हमारे ख़राब होते जा रहे हैं। एक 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 करके धीरे धीरे बहुत सारे प्लांट हमारे ख़राब हो गए हैं जो बड़े बड़े थे और बहुत सारे अभी आप लोगों से हम शेयर भी करेंगे। और बहुत अच्छे अच्छे प्लांट हमारे चल रहे थे और भर भर के फ्लावरिंग भी उस पर हो रही थी, लेकिन अभी तो बहुत बुरी कंडीशन में है। ये देखिए, ये हमारे garden में चारों तरफ ग्लाडिया फैले हुए थे, हर छोटे बड़े पॉट में और वेस्ट चीज़ों में और गमलों में, सभी में बहुत अच्छे से इनकी ग्रोथ थी और फूलों से भरा हुआ था हमारा garden. और कितने प्यारे इनके फूल होते हैं आप लोग तो देखते ही हैं, जानते ही हैं। जितने भी गार्डनर हैं वो तो जानते ही हैं कितने खूबसूरती से ये खिल रहे थे, पूरा भरा रहता था फ्लावरिंग से, क्योंकि इसकी हमेशा फ्लावरिंग होती ही रहती है, कभी भी नहीं रुकती है।
चाहे जाड़ा हो, गर्मी हो, बरसात हो, हमेशा इस पर फ्लावरिंग होती है और बहुत खूबसूरत इसके फूल होते हैं और इस पर तितलियाँ और सारे इंसेक्ट बहुत आते रहते हैं। तो ये पूरा प्लांट हमारा सूख गया है तो इसको कट कर रहे हैं और इसके जो सीड निकले हैं वो इसी में हर जगह प्लांटर में मिट्टी में डाल दिए हैं। और ये मिर्ची गुड़हल है, ये भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा था, वो भी सूख गया है और अलग गमलों में जो हमने लगाए हुए थे, बहुत बड़े बड़े प्लांट थे, पूरा फूलों से भरा था। तो सारे गुड़हल हमारे ख़राब हो गए हैं और देखिए फिर बारिश भी नहीं हो रही है, अगर बारिश होती है तो शायद फिर नीचे से ग्रोथ उसकी शुरू हो, क्योंकि बहुत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं सारे प्लांट। और मिलीबग हम हटाते हटाते थक गए हैं, लेकिन वो नहीं छोड़ रहे हैं। और बहुत सारे देखिए इधर भी टमाटर और बैंगन जितने भी लगे थे हमारे कंटेनर में, आप लोगों से दिखाते रहते थे, वो भी मर से गए हैं, जल गए हैं। और ग्लाडिया तो हर जगह पे थे, सारे गमलों में ये देखिए ये भी सूख गए हैं। तो बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा है, देखिए कैसे सूख गई हैं, जबकि पानी भी डालते हैं बच्चे, बहुत मेहनत करते हैं। और हमें तो इतना दुख होता है कि हम पानी डालने भी नहीं जाते हैं, जब जाते हैं देखते हैं तो बहुत ज़्यादा दुख होता है। फिर भी क्या करें, जब कभी थोड़ा बहुत जाते हैं तो कुछ ना कुछ कर देते हैं garden में। इतना अफसोस होता है कि garden में जाने का मन भी नहीं करता है। और ये वेंडिंग जो है जो बहुत खूबसूरत हरी भरी थी, तो वो तो जैसे हमारे garden से ख़त्म ही हो गई है, बस इसमें थोड़ा से था तो कुछ दिन के बाद ये भी सूख सी गई, बहुत ज़्यादा सूख गए हैं, चारों तरफ से इसकी ब्रांचें लटक रही थी, बहुत खूबसूरत लग रहा था, तो ये भी ख़राब हो गई है। और इस पर रख दिया था डब्बे पे, नीचे की तरफ लटक रही थी चारों तरफ से झूमर की तरह, लेकिन देखिए कैसी कंडीशन में है, क्या हाल हो गया है इसका। बहुत ज़्यादा फ्रेंड दुख हो रहा है, इतना ज़्यादा बच्चों की तरह इनकी देखभाल करो, और जब इतने अच्छे रहते थे, इतने प्यारे लगते थे, और इस टाइम बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा है इनको देख के, बहुत बुरी कंडीशन में है। इतनी मेहनत के बाद, इतने पानी देने के बाद इनकी ये हालत है। बच्चे बेचारे जाते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, इतने सारे प्लांटर हैं, सब में पानी देते हैं फिर भी। और ये हमारा गुलाब का प्लांट है जिसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही थी, और इधर जब से बहुत तेज़ धूप हुई है तब से बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। दो प्लांट थे, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही थी, दोनों ख़राब हो गए। और ये गुम्फ्रेना हमारा है, ये भी जल रहा था तो इसे अभी उठा के हम लाए हैं सुबह। तो कौन कौन से प्लांट ऊपर से लाए, बहुत बड़े बड़े गमले हैं, उठाने में भी दिक्कत होती है, तो जितने नीचे प्लांट हैं वो अच्छे हैं थोड़े। और ये सारे प्लांटर हमारे खाली हो गए हैं, बहुत सारे प्लांट मर गए हैं और बहुत सारे अभी मर रहे हैं, अभी आधे मरे हैं, कुछ कुछ पूरे मर गए हैं, बहुत दिक्कतें हो रही हैं। ये मिर्ची का प्लांट हमारा फूलों से भरा हुआ था, कलियों से, ये भी अजीब सी कंडीशन में है। और ये अनार ज़मीन में क्यारी में है तो ये अच्छा है, लेकिन जो ऊपर हमारा प्लांट है ये अनार वाला, वो पूरा झुलस गया है, एकदम सूख सा गया है। अभी बहुत तेज़ धूप हो रही है, नहीं तो आपको दिखाते, बहुत ख़राब हो गया है। अनार का बड़ा से प्लांट है ऊपर। और ये करी पत्ता ये भी ज़मीन में है तो हरा है।
और जो ऊपर है जितने उतने सारे ख़राब हो गए हैं। मधु कामनी हमारा बहुत अच्छा था और हिबिस्कस सारे जो मल्टी पेटल्स वाले और पिंक वाले वो सारे ख़राब हो गए हैं। पपीते के प्लांट पत्ते भी ख़राब हो गए हैं, सारे सिकुड़ गए हैं तेज़ धूप और गर्मी से। और ये कद्दू की बेल, ये भी एक फ्रूटिंग करके बस एक बार harvesting मिली है, उसके बाद इसकी भी ग्रोथ रुक सी गई है और पत्ते झुलस रहे हैं, पत्ते हटा रहे हैं बार बार हम और फिर से न्यू न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। अब जब बारिश होगी तो फिर से न्यू ग्रोथ स्टार्ट होगी और तभी हम सीड भी लगाएँगे। जो गर, जो बरसात की सब्ज़ियाँ हैं उनकी सीड अभी नहीं लगा रहे हैं क्योंकि हमारी तरफ़ तो सब कुछ जल रहा है वैसे ही तो बारिश भी नहीं हुई है, एक बार बारिश हो जाए तभी लगाएँगे। और इधर जो सलीफ़ा का प्लांट है तो इस, उसकी पत्तियाँ भी ऊपर से कुछ हल्की हल्की जल रही हैं, जबकि ये प्लांट यहाँ क्यारी में ज़मीन में है, जबकि पानी भरते रहते हैं इसमें हम। और ये सदाबहार बहुत खूबसूरत इसमें फूल खिल रहे हैं क्योंकि ये ज़मीन में है। ऊपर वाले तो हमारे सारे ही जल गए हैं। किसी दिन पूरा आपको अच्छे से आप लोगों से, आप लोगों को दिखाएँगे, शेयर करेंगे। बहुत सारे प्लांट जल गए हैं। तो इतना दुख हो रहा है कि वीडियो भी नहीं बना पा रहे हैं। बहुत अफसोस हो रहा है फ्रेंड्स।